EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन को लेकर मोदी सरकार की तरफ से बड़ी अपडेट आ चुकी है। मोदी सरकार आपकी पेंशन है उसे बढ़ाने को लेकर बड़ी खुशखबरी आपके लिए जारी हो चुकी है। मोदी सरकार के द्वारा बड़ी बैठक के बाद आपकी पेंशन के लिए जो बढ़ाने को लेकर निर्णय लिया गया, जिसके अनुसार कितनी पेंशन धारकों को पेंशन मिलेगी। ईपीएस पेंशन पर आज यानी कि बहुत ही बड़ी गजब की आपके लिए अपडेट आ चुकी है और आपकी यानी कि पेंशन पर मोदी सरकार फिर से पलट सकती है और पेंशन की बढ़ोतरी कर सकती है। तो कितनी आपको पेंशन फाइनली बढ़ा के ईपीएस की राशि दी जाएगी और कब यह राशि आपको बढ़ा के यानी कि आपके खातों में डाली जाएगी, यानी कि ट्रांसफर किया जाएगा और कितनी राशि होने वाली है, तो इसके बारे में आगे आज की इस वीडियो के अंदर विस्तार से डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। इसको लेकर यानी कि दो बड़ी अपडेट जारी हुई। पहली अपडेट मोदी सरकार के द्वारा जारी हुई है, दूसरी अपडेट हुई है जारी ईपीएफओ के द्वारा। ईपीएफओ ने सर्कुलर जारी करके एक जानकारी दी है, जिसके अनुसार पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी को लेकर साफ तौर पर क्लियर यानी कि फैसला आप कह सकते हैं कि आपके लिए जारी हो चुका है। तो ईपीएफओ के द्वारा भी सुझाव जारी हुए आपकी पेंशन बढ़ोतरी को लेकर, साथ ही मोदी सरकार ने भी बहुत बड़ा यानी कि आपकी पेंशन को लेकर आपको तोहफा दिया है। तो आपकी आपको यानी कि अब कितनी पेंशन की राशि में बढ़ोतरी मिलेगी और किस दिन आपके खातों में यह ट्रांसफर होगी, तो इन तमाम मुद्दों के बारे में आगे वीडियो के अंदर विस्तार से आपको जानकारी बताएँगे। तो आपने अभी तक इसी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन देखिएगा उसे भी दबा करके ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाली जो पेंशन जुड़ी ऐसी नई ताज़ा अपडेट होगी वो सबसे पहले आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। तो ईपीएस पेंशन है उसे बढ़ाने पर एक बार फिर मोदी सरकार आपके ऊपर मेहरबान हो सकती है। एक कैबिनेट की बड़ी बैठक हुई जिसके अनुसार ऐसी जानकारी आ रही है कि आपकी पेंशन की राशि को लेकर बढ़ाने को लेकर बड़ा फैसला हुआ है। तो साथ ही ईपीएफओ का नया नियम और सर्कुलर जारी हुआ है पेंशन बढ़ोतरी को लेकर। suprem court और ईपीएफओ व सरकार का ये ऐलान है जो मिला जुला होने वाला है, जिसके अनुसार आपको पेंशन में थोड़ा बहुत अंतर देखेगा। तीन अलग अलग सुझाव जारी हुए आपकी suprem court के द्वारा और ईपीएफओ के द्वारा और सरकार के द्वारा जो नए सुझाव जारी हुए, जिसके अनुसार तीनों अपडेटों को आगे वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। पहला अपडेट मोदी सरकार के द्वारा कैबिनेट की बैठक से जारी हुआ है कि आपकी पेंशन बढ़ाने को लेकर मोदी सरकार ने वित्त विभाग को आदेश जारी किया है पेंशन के बजट को लेकर, तो जिसके अनुसार आपकी पेंशन की राशि में कितनी बढ़ोतरी होने वाली है। तो आपके लिए यह अपडेट होने वाली है कि आपकी फिक्स यानी कि राशि नहीं की गई है जारी आंकड़े उसको लेकर कि आपकी सात हज़ार पाँच सौ रुपये की लागू होगी या फिर नौ हज़ार रुपये या फिर आठ हज़ार पाँच सौ रुपये। फिलहाल इसको लेकर बजट तैयार किया जा रहा है कि किस आधार पर कितना बजट बनेगा पेंशन धारकों की पेंशन को लेकर और कितना बजट होगा, उस आधार पर पेंशन धारकों की पेंशन में बढ़ोतरी की जाएगी। तो वित्त विभाग को यह आदेश जारी किया है जिसके अनुसार पेंशन धारकों की पेंशन को लेकर, जिसके अनुसार ऐसा मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी आ रही है कि आपको जो पंद्रह हज़ार रुपये का लिमिट था उससे खत्म होने के बाद आपका लिमिट है सैलरी का वो इक्कीस हज़ार रुपये लागू किया जाएगा और उसके अनुसार जो पेंशन की राशि मिनिमम बढ़ोतरी की जाएगी जो आपको मिलेगी। यानी कि इस तरह का सुझाव जारी हुआ मोदी सरकार के द्वारा आपकी पेंशन को लेकर वित्त विभाग को आदेश बजट को लेकर जारी किया है और जिसके अनुसार यानी कि मोदी सरकार आपको पेंशन की राशि को लेकर जल्द इजाफा दे सकती है, यानी कि इजाफा कर सकती है। इस तरह के यानी कि 2024 का लोकसभा चुनाव है उससे पहले पहले यह राशि आपको पेंशन में बढ़ोतरी मिलेगी, यानी कि पेंशन की राशि उसमें बढ़ोतरी आपको देखने को मिल सकती है। तो बड़ी बैठक हुई कैबिनेट की, उसके अंदर यह जानकारी पहले मोदी सरकार ने जारी की। दूसरी बड़ी अपडेट आ रही है आपकी पेंशन की राशि को लेकर ईपीएफओ के द्वारा।
अगर ईपीएफओ की अपडेट देखें तो ईपीएफओ का ये अपडेट है कि ईपीएफओ की जो नई गाइडलाइन जारी हुई है, जिसके अनुसार पेंशन की राशि को लेकर दो यानी कि मुद्दे हैं, जिसमें कि आपको नौ हज़ार रुपये की भी पेंशन मिलेगी और सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन भी मिल सकती है। इसको लेकर ईपीएफओ ने आधिकारिक तौर पर, क्लियर तौर पर यानी कि राशि को लेकर नहीं ऐलान किया है कि आपको minimum pension नौ हज़ार रुपये की राशि मिलेगी या फिर सात हज़ार पाँच सौ रुपये की राशि। इसको लेकर ईपीएफओ ने यह कारण बताया कि यह मामला अभी suprem court के अंदर लंबित है। जैसे ही suprem court इसको लेकर फैसला जारी करता है तो आपकी पेंशन को लेकर एकदम ही क्लियर तौर पर यानी कि ईपीएफओ ऐलान करेगा और जिसके अनुसार यानी कि पेंशन धारकों की पेंशन मिलेगी। अब कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसी जानकारी आ रही है जिसके अनुसार ईपीएफओ आपकी पेंशन की राशि को नौ हज़ार रुपये मिनिमम लागू कर सकता है, साथ में डीए और सात हज़ार पाँच सौ रुपये की। लेकिन कुछ मीडिया और एक्सपर्ट की माने तो ईपीएफओ इस तरह यानी कि आपकी पेंशन को लेकर प्लान बनाने वाला है और suprem court के ऐलान के बाद जैसे ही suprem court के द्वारा इसको लेकर ऐलान हो जाता है तो उसके बाद ईपीएफओ यानी कि नौ हज़ार रुपये की minimum pension उन लोगों के लिए लागू करने वाला है, उन पेंशन धारकों के लिए जिनका वर्तमान में एज है जो कि अट्ठावन साल से अधिक मानो आपका हो चुका है वर्तमान में। अगर आप अट्ठावन साल की या साठ साल की एज के अंदर रिटायर्ड हुए हैं तो आप यानी कि अब रिटायर्ड हुए जो पेंशन धारक है वो पेंशन ले सकते हैं। अगर कुछ ऐसे भी पेंशन धारक होते हैं जो कि अट्ठावन साल की एज से पहले भी रिटायर्ड हो यानी कि जाते हैं, जिसमें कि आपकी पचास या यानी कि पचपन साल के अंदर जो आप रिटायर्ड हो जाते हैं तो उनके लिए अपडेट कुछ खास नहीं होने वाली है। उनको लेकर इस तरह की अपडेट है कि अगर आपकी यानी कि रिटायरमेंट एज अट्ठावन साल से कम है, अगर अट्ठावन साल से आप पहले रिटायर्ड हुए तो वर्तमान में आपकी अट्ठावन साल एज कंप्लीट नहीं हुई है। अगर आप किस तरह की यानी कि नौकरी करते हैं उस हिसाब से आपकी कितनी सैलरी है, आपने कितना पैसा जमा किया, ये सारा यानी कि डिपेंड करेगा आपकी पेंशन की बढ़ोतरी के लिए। तो अगर आपकी अट्ठावन साल से एज कम है तो फिर आपको सात हज़ार पाँच सौ रुपये की पेंशन मिलेगी मिनिमम। इस दो फैसलों लेकर अभी तक क्लियर तौर पर ईपीएफ ने ऐलान नहीं किया है कि आपको यही यानी कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की जो आपकी एज के आधार पर ही पेंशन मिलेगी या फिर नहीं। ये मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी आ रही है जिसके अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि जो ईपीएफ की नई गाइडलाइन और सर्कुलर जारी हुआ है जिसके अनुसार ऐसी जानकारी दी गई है। साथ में आपकी मांग थी कि मेडिकल की सुविधा मिले और साथ में हायर पेंशन मिले, तो हायर पेंशन और मेडिकल की सुविधा सभी पेंशन धारक चाहते थे उनको मिले, तो तीन हज़ार रुपये का आपको मेडिकल भत्ता साथ में मिलेगा सभी पेंशन धारक। अगर आप अट्ठावन साल से कम एज के हो या फिर अट्ठावन साल से अधिक एज के, तो मेडिकल की सुविधा सभी पेंशन धारकों को मिलेगी। वर्तमान में मेडिकल की सुविधा का दायरा देखा जाए तो वर्तमान में अच्छा नहीं है, क्योंकि अच्छी फैसिलिटी की पेंशन धारकों को मेडिकल की सुविधा का लाभ नहीं मिलता है। पेंशन धारकों को यानी कि ये इंतजार था कि सरकार मेडिकल की सुविधा को लेकर भी साथ में फैसला करे, तो फिलहाल सरकार ने भी आधिकारिक कोई घोषणा नहीं की है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जो जानकारी आ रही है जिसके अनुसार ऐसा दावा किया जा रहा है कि सरकार आपकी पेंशन है 2024 की जो लोकसभा चुनाव है उससे पहले बढ़ोतरी कर सकती है। जो पेंशन बढ़ोतरी का मेन आपका मुद्दा है जो कि suprem court अंदर सेल लिमिट को लेकर लंबित फैसला, अगर जैसे ही suprem court इसको लेकर ऐलान करता है तो सरकार भी इसको लेकर ऐलान क्लियर तौर पर करेगी और suprem court के ऐलान के बाद ईपीएफओ भी नया आपकी पेंशन को लेकर सेल लिमिट और प्लान बताने वाला है। फिलहाल ईपीएफओ का ऐसा कहना है कि ईपीएफओ यदि इसको लेकर विचार कर रहा है और जैसे ही suprem court इसको लेकर ऐलान करता है तो उसके बाद आधिकारिक घोषणा की जाएगी कि आपकी पेंशन की राशि में कितनी बढ़ोतरी की जाएगी। तो इस तरह यानी कि आपकी पेंशन को लेकर फिलहाल इस तरह की अपडेट होने वाली। बात करें केंद्रीय कर्मचारियों का अठारह माह का एरियर है, उनके खातों में कब भुगतान किया जाए, तो इस तरह की अपडेट है कि 25 से 20 नवंबर तक आपका जो एरियर है अठारह माह का बकाया जो कि आपके खातों में देखने को मिलेगा। और साथ में जो पेंशन धारक मांग कर रहे हैं कि पेंशन के भेदभाव को खत्म किया जाए, तो साथ में यह भी अपडेट आ रही है जो कि पेंशन धारक के 2004 के अंदर रिटायर्ड कर्मचारी या फिर 2006 के अंदर रिटायर्ड कर्मचारी है या फिर 2014 के, आप 2004 के बाद कभी भी रिटायर्ड कर्मचारी जो कि पेंशन के भेदभाव का सामना कर रहे थे, तो उनके लिए अच्छी गुड न्यूज़ जारी हो चुकी है। साथ में उनके लिए इस तरह की अपडेट होने वाली कि उनका पेंशन के भेदभाव को पूरी तरह से खत्म किया जाएगा। आप किसी भी साल के अंदर रिटायर्ड कर्मचारी हो तो अब इस बात का आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आपको पेंशन कम मिलेगी या ज़्यादा। आपके पेंशन के भेदभाव को पूरी तरह से खत्म किया गया है। आप किसी भी वर्ष के अंदर रिटायर्ड कर्मचारी, तो ये आपके लिए अच्छी गुड न्यूज़ होने वाली है। तो फिलहाल आपने अभी तक यानी कि अपना जीवन प्रमाण पत्र नहीं जमा करवाया, तो ये काम आपको 30 नवंबर से पहले पहले करना होगा। हर हाल में आपको 30 नवंबर से पहले पहले अपना जीवन प्रमाण पत्र, लाइफ सर्टिफिकेट वो जमा करवाना बहुत ही अनिवार्य है ईपीएफओ का। और सरकार का ऐसा कहना जो पेंशन धारक 30 नवंबर से पहले पहले अपना जीवन प्रमाण पत्र वो जमा करवाते हैं, तो अगले महीने उन्हें पेंशन की राशि को लेकर जो फैसला होगा, जिसके अनुसार पेंशन की बढ़ोतरी ज़्यादा मिलेगी, यानी कि जो आपकी पेंशन की राशि इस बात पर निर्भर करेगी। ये आपकी तीन मुद्दे होने वाले, आपको अपना जीवन प्रमाण पत्र वो भी जमा करवाना होगा और आपकी एज कितनी है और आपको यानी कि 10 वर्ष का रेगुलर कंट्रीब्यूशन कंप्लीट करना होता है। अगर आपने ये कंट्रीब्यूशन कंप्लीट किया है तो फिर आपको पेंशन की बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा। इसको लेकर आधिकारिक अभी तक कोई भी पुष्टि सरकार के द्वारा नहीं की गई है कि आपको कितनी यानी कि अब मिनिमम पेंशन मिलेगी। तो जल्दी सरकार इसको लेकर आंकड़े जारी करेगी, उसके बाद आपकी पेंशन को लेकर क्लियर तौर पर कहा जा सकता है कि लंबी जो फैसला suprem court सुनाता है तो उसके बाद कितनी पेंशन मिलेगी।